गुजरात का 1600 किलोमीटर का समुंद्र तठे यह समुंद्र तठ की रक्षा के लिए कोस्गाड की रचना की गई है और यह कोस्गाड के जवान और कोस्गाड की पूरी टीम यह जो गुजरात का 1600 किलोमीटर का समुंद्र तठ है उसकी अच्छी तरह से रक्षा और सुरक्षा कर रहे है औखा में यह कोसगाइट का मुख्यालाए है उसके अलावा जखकौई है गांधी नगर है और यह जो देश दिरोही प्रवर्तियां होती है या जो नापाक हरकत होती है वो हरकतों को दूर करने के लिए यह जो समुद्र तठ है और समुद्र के अंदर यह सीप से हेलिकॉप्टर से और होवर क्राफ्ट से यह अच्छी तरह से छांट बिन करके 24 गंटे इस पर निग्रानी रखते हैं 17 जून को यानि कि आज से छे दिन पहले जखों के पास जो होवर क्राफ्ट की टीम थी कोस्ट काट की वह सर्चिंग कर रही थी उस दोरान समुद्र तठ पे चार पेकेट नसीले पदार्थों का मिला उसके बाद 21 जून को जब उसके पास जो समुद्र तठ है वहाँ निग्रानी करने के अंदर जो 34 पेकेट ये नसीले पदार्थों का मिला है और 22 जून को ये इसके समीप ही जख्खव के समीप समुद्र तठ से 50 पेकेट नसीले पदार्थों का मिला याने के कुल मिलाकर 88 पेकेट नसीले पदार्थों का मिला और चानबीन के दोरान पता चला कि ये चरस है और ये चरस की बाजार में एक करोड 32 लाख रूपया कीमत होती है कोस्गाट की जो मिला कमांडिंग के होवरक्राफ्ट है उस होवरक्राफ्ट ने ये पुरा जो मामला है ये जो पुरा चरस को पकड़ने का जो पुरी कारियवाई है ये वरक्राफ्ट की टीम ने की है उखा मुख्याले की कोस्गाट का उसके जो भी अफसर है और जखों के जो अफसर है उसकी निग्रानी में ये पुरा ओपरेशन हुआ है और इस ओपरेशन के दोरान जो अठासी पेकेट चरस के पकड़े गए है उसको मरीन पोलिस को सोंप दिया गया है जो विभीन एजनसियां है वो चानबिन कर रही है कि ये चरस के जो पेकेट है जो समुद्र तट से जखों के पास से मिले हैं वो कहां से आये हैं कोन लाया है और समुद्र तट से क्यों मिले हैं ये जो पाकिस्तान की और से जरस का जो दंधा कर रहे हैं इल लिगली और उसके अलावा भी भारत के कोई लोग इसमें इन्वल है कि नहीं ये सब चानबिन एजनसियां कर रही है द्वार का टूटे के माधियम से मैं बुधा बापाटी के मेरा पास सुनीत अस्दासानी के साथ ओखा